Hello guys, welcome back to my channel Diamond Super Study Classes. Myself Abhishek Maurya. और जैसा कि मैंने आप लोगों को Class10th की मतलब कि जो पोएट्री सेक्शन था उनकी काफ़ी पोएम मतलब कि आपकी जो सात पोएम थी मैंने आपको पढ़ा दिया है। हालांकि मैंने एक दो पोएम एक्स्ट्रा भी पढ़ा दी जो कि मतलब कि क्योंकि थर्टी परसेंट सिलेबस ऑफ हो गया था, कम हो गया था, तो उसके अनुसार मैंने नहीं पढ़ाया था, पहले पढ़ाया था। तो आप लोग बस अपनी सात पोएम पढ़ेंगे जो कि आपको पढ़नी है, ठीक है, इस बार। तो आज मैंने मतलब कि आज मैं पोएम, पोएम नंबर वन का जो Dust of Snow मैंने जो पढ़ाया था, तो उसकी मतलब कि उसके नोट्स मतलब आप लोग कैसे बनाएंगे, आप लोगों को क्या चीज़ सीखना है, ये चीज़ मैं आज लेके आया हूँ। ओके, और यही चीज़ आप लोगों को मतलब कि देखेंगे कैसे आप लोगों को लिखना है, ठीक है। तो Dust of Snow को जैसा कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट जी ने लिखा था, बताया था मैंने। और इसके बाद आप लोग क्या करेंगे, आपकी बुक में जो है वर्ड मीनिंग जरूर लिखी होंगी, तो आप लोग वर्ड मीनिंग लिख लेंगे, क्योंकि मैंने वर्ड मीनिंग आप लोगों को मतलब कि वहां पे पोएम जब पढ़ाई थी तो वहां पर भी अच्छे से सिखाया था, ठीक है। अगर आप नहीं देखें तो आप लोग जाके हमारी पोएम देखिए जाके, और हमारी पोएम मतलब कि जो पोएट्री सेक्शन का जो भी है उसकी लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वो पूरी आप लोगों को मतलब कि एक जो प्लेलिस्ट है उसकी मतलब कि लिंक आप लोगों को मिल जाएगी, ठीक है। तो चलते हैं और शुरू करते हैं। तो इसमें आप लोगों को पहले मतलब कि पूछा क्या जाना है, देखिए आप लोगों को इसमें Stanza based questions पूछे जाने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जैसा कि मैंने स्टांजा लिखे हैं, तो read the following stanzas and answer the questions based on them, ठीक है। तो पहला आप लोगों का स्टांजा जो दिया गया है, आप लोग पोएम देखेंगे तो the way से स्टार्ट और हेमलॉक ट्री तक है। ओके, अब देखिए इसमें आप लोगों को क्वेश्चन पहला दिया गया है, तो where was the poet standing, मतलब पोएट कहाँ खड़े हैं, तो the poet was standing under a hemlock tree. तो जो पोएट हैं वो एक हेमलॉक ट्री के नीचे खड़े हैं, ठीक है ना। हेमलॉक ट्री मतलब क्या होता है, धतूरे का पेड़ है ना, या जहरीला पौधा। Who was sitting on the tree, तो मतलब कि जो है पेड़ पर कौन बैठा है, तो the crow was sitting on the tree. Clear हो गया ना, कौआ बैठा था। Where does the particles of snow fell, तो जो बर्फ के कण थे वो कहां पर गिरे थे, तो the particles of snow fell on the poet's head, तो उन मतलब कि जो पोएट थे उनके सिर पर गिरे थे, ठीक है। Under which tree was the poet standing, तो किस पेड़ के नीचे पोएट खड़े थे, तो the poet was standing under a hemlock tree. ये आंसर आप लोगों का सेम दोनों एक ही है। ओके, तो ये आपका पहला स्टांजा कंप्लीट हो गया। और आप लोगों को यही इसी तरह आप लोगों को क्वेश्चन दिए जाएंगे, एक स्टांजा दिया जाएगा, चार लाइन का क्वेश्चन दिए जाएंगे, उनके आंसर आप लोगों को लिखने रहेंगे। ओके, नेक्स्ट स्टांजा देखते हैं। तो जैसा कि ये आप लोगों का हैज गिवन से dash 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 I had rued तक दिया गया है, ठीक है। तो क्या होगा कि डिड द पोएट, पहला क्वेश्चन है did the poet remain happy during the rest of the day. तो क्या मतलब कि पोएट अपने आधे बचे दिन में क्या खुश हैं? यस, मतलब कि खुश रहेंगे। तो yes the poet remain happy during the rest of the day, ठीक है ना। तो वो क्या रहेंगे? खुश रहेंगे। अब ये देखिए आंसर ये कटा हुआ है, ये आप नहीं मानेंगे, ठीक है। दूसरा आप लोगों का क्वेश्चन जो दिया गया है, which particles did he did the crow shake down. तो मतलब कि कौवे ने कौन से कण नीचे गिराए थे, ठीक है। तो the particles of snow the crow shook down, मतलब कि बर्फ के कण कौवे ने नीचे गिराए थे। By whom the poet poem Dust of Snow is composed by, Dust of Snow किसके द्वारा कंपोज की गई है? तो the poem Dust of Snow is composed by Robert Frost. Clear है ना। अब देखिए नेक्स्ट आप लोगों का चौथा क्वेश्चन है, here I stands for the. तो यहाँ पर आई किसके लिए आया है? ट्री के लिए, क्रो के लिए, पोएट के लिए, स्नो के लिए। चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें से आप लोगों का हो जाएगा here I stands for the poet. किसके लिए आया है? पोएट के लिए आया है। क्लियर हो गया ना। अब देखिए इसमें आप लोगों को क्या चीजें दी जाती हैं, इसमें मैं नोट में जरूर लिखा हूं और मैं ये मतलब कि जहां मैं पढ़ाता हूं वहां भी मैं ये सारी चीजें लिखाता हूं, क्लियर एकदम अच्छे से यही चीजें मैं लिखाता हूं, ठीक है। मतलब कि इसमें राइमिंग स्कीम है, ठीक है। तो राइमिंग स्कीम इसमें मतलब कि राइमिंग स्कीम कैसे पहचानेंगे आप लोगों को अगर बता दें तो आप लोगों को मतलब कि जो है जैसे आप लोगों की जो पोयम है तो पोयम में आप देखेंगे कि वो जो उसमें कुछ शब्द होते हैं जो कि पढ़ने में एक जैसे एक जैसे लगते हैं, ठीक है ना। तो बस उन्हें ही हम क्या कहते हैं, राइमिंग स्कीम, ठीक है। तो पहले पोयम में जैसे ये Dust of Snow में क्रो और स्नो आप देखेंगे, पढ़ के देखिएगा, क्रो और स्नो आप लोगों को मिलेगा और हार्ट और पार्ट मिलेगा, मूड और र्यूड। तो ये आप लोगों की राइमिंग स्कीम हो जाती है। तो ये राइमिंग स्कीम भी आप लोगों को क्वेश्चन में पूछ लेता है, बात समझ रहे हैं कि नहीं। तो आप लोग ये राइमिंग स्कीम जरूर याद कर लेंगे, कोई दिक्कत होगी तो मुझको बताएंगे कमेंट करके, मैं एकदम इसको अच्छे से सॉल्व करवाऊंगा। और यहाँ पर मैंने आप लोगों को दो स्टांजा के क्वेश्चन आंसर बता दिए हैं, ओके। तो बस आई होप आप लोगों को ये वीडियो एकदम अच्छी लगी होगी और मैंने जो बताया है आप लोग एकदम अच्छे से ध्यान से सुन लिए होंगे। और आप लोग क्या करेंगे, इनको नोट्स के रूप में बिल्कुल एकदम प्रॉपर लिखते चले जाएंगे, बात समझ रहे हैं कि नहीं। और अगर आप लोग नोट्स बना लेंगे तो आप लोगों को आने वाली बोर्ड परीक्षा में दिक्कत नहीं होगी, ओके। अब इसके बाद आप लोगों को जो चीज नहीं समझ में आती है तो आप लोग मुझको कमेंट करके बताइए, मैं उसको जरूर से जरूर आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा, ओके। और आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ में ही एक कमेंट जरूर कर दीजिएगा। और उसके बाद मतलब आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोग अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आप लोगों को इससे रिलेटेड जो भी वीडियो होंगी आप लोगों को मतलब तुरंत पहुंच जाएंगे उनकी नोटिफिकेशन, ओके। चलिए चलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद।